रादे रादे जी सभी को प्रणाम कैसे हैं आप सभी आशा करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे स्वस्त होंगे मस्त होंगे तो बस यह ना शाम का टाइम है मैंने बना ली थी थोड़ी सी ना पनीर रखा था तो उसकी पनीर की मैंने अच्छी सी भुजिया बना ली थी मत चाहिए और कड़ी में पाई व्लॉग है न उप्साइसे नहीं उपाई रहे हैं तो मैंने जैसे बताई लेता है पनीर की सब्स है तो बहुत है कड़ी भी बहुत ही शानदार वाली कड़ी बनी है मज़ा आगया, बाल आगया, जिस दिन सिर दोलो ना उस दिन बावाली हो जाता है, सिर मैंने थोड़ी सी महंदी लगाई थी, फिर से लगानी थी, अजीब सो रहत है बाल, तो चलिए थोड़ी सी कच्छी प्याज काटें, चलिए, अपने व्लोग का ही पैंट करते हूं, फिर एक नए इंटरस्टिंग इसे व्लोग के साथ मिलूंगी, तो नुझ रहा है, आज है न, मौसम हुआवी वाग से, वह होता है वेदर, तो बाएश आगे न, बाएश आगे बहुत तेज ठंड पढ़ने वाली है, वैसी हम बहुत तेज ठंड पढ़ने वाली है, और भी होने बच्चे को भी धियान रखिए उन्हें भी भाहर का खाने से मना कर जेए बच्चे मानते निये खा ले थे फिर भी तो जितना होसके न उन्हें ऐसी हल्दी जैसे चाय वगेर के जैसे मैंने मसाला बनाया था वह बहुत ही अच्छा है वह बना के आप भी रखिए अपने और अ बाजी रहती है तो देखिए हम पर है ये गुड़ का पानी नहीं हो रही हूं तो आना कुछ बनाना है और बस यह देखिए मैंने रात के व्लोग का एंट करके एकदम सुवे शुरुआ दिखा रही हूं आपको तो यहां पर है ना मैंने थोड़ा सा गुड़ का पानी ये तो यहां पर है ना मैंने मैठी के मैने पराठे बनाए थे वो बेटे को दे दिये थे और थोड़ी सी बचरी थि पनीर की सभजी तो तो हो गया थे थी accept और यहां पर फिर से मैं साफ वगयरा सब कुछ कर दिया है तो यहां पर मैं पर कद्धू की जो सब्जी है वो छोंक रहे हूं यहरा कद्धू है बहुती टेस्टी लगती है और सब्जीया नहींती सारी आ गई थी तो कभी-कभी तो ऐसा होता है इतनी सब्जीया दाती न तो हुआ है शनिवार हुआ इसमें तो बिल्कul भी नहीं होता है और देखें मैंने न कई दिनों से मतलब हजब हजबन के छोट लगी थी मैंने जब भी बोल दिया था कि मैंना हन्मां जी खेना रोट चढ़ा होंगी हमारे अना मतलब होता है हम रोट शनिवार या मंगल को रोट मतलब अपनी इच्छा अनुसार दे कि हनमान जी का कोई वो नहीं है कि किसी मकसद से पर होता है हमारे रोट वगेरा चड़ा देते हैं हमारे घर का ही मंदिर है तो मापे हनमान जी के हम रोट चड़ाते हैं तो वे न और उन्हें ती पूरी करनी ही चाहिए और मैंने बोली दिया था कि न मैं चड़ाओंगी तो यहां पर बस मैंने आटा ले लिया तो मैं आज गुल गुले बनाकर तो वो चड़ाओंगी इस देखे ठंड भी है इस बाने हमारे जो भगवान जी खाय भोग वो भी लग जाएगा तो के सारा काम शुद्धताई से हो रहा है बिल्कुल है ना कोई भी और देखे भगवान के मामले में तो बिल्कुल भी शुद्धताई होई नहीं सकती और जो हमारे घर में सबी लोग है ना हनमान जी को रोट वगएरा चड़ाते ही है रोट ना हो तो गुल-गुले चड़ा मतलब कुछ मीठा जरूर मतलब इस तरीके से जो उनका प्री होता है ना हनमान जी का तो वह तो मैंने सोचा के भई ये देखिए रोट में तो टाइम लग जाएगा क्योंकि तवा वगएरा वैसे टाइम तो नहीं लगता बहुत असानी से बन जाता है फिर मैं दुबारा फ नहीं सफेद वाले थोड़ सर गोले का बुरादर डाल दिया है और मेरे पास खस खस नहीं ती पोश्त वह भी होती तो वह भी डाल देती है हलकिसी में नहीं पे सूजी भी डाल दिये और आटा ले लिया आटे में मतलब और ये जो गुड का पानी है इससे अच्छी तरीके से बस ये घोल लिया है तो एक तरफ सबजी वगेरा बन लिया और पूरी किचेन साफ कर लिती है जो भगवान का नाम होता है और उनका काम होता है तो देखिए मन में भी एक चीज रहती है कि बिल्कुल शुद्धताई से बिल्कुल साफ तरीके से ही होना चाहिए भगवान का काम तो यहां पर है ना तेल मैंने तेल नहीं सोरी तेल का तो देखिए कोई मतलब भी नहीं है और भगवान यह जो हनमान जी का है ना तो यह जो हम रोट या फिर गुल-गुले बनाते ना यह हम शुद्ध घी मतलब देशी घी में ह यह गी चड़ा लिया है तो बस यहां पर यह सब कुछ तेयार हो गया इसमें थोड़ा समय पिंच भर यह सोड़ा एड़ कर दूँगी बाकी यह भी जरूत नहीं है ना भी होता तो भी चल जाता बहुत ही मुलायम और एकदम ही क्रिस्पी बनते हैं तो यहां पर ना मैंने ह बहुत ज्यादा ठंड हो रही है ना तो जो मेरी जो हेलपर है उसको भी ठंड लगती होगी मुझे पता नहीं क्यों है ना अपना ऐसा ही फील रखती हूं मैं तो मैंने उसको बोल दिया है कि ना पहुचा तुम थोड़ा गुन गुने पानी में लगा लेना इधर बस देख दिल में जो है हस्बंट जी भी फूजा कर रहे है बस उनके हाथी में भेजूँगी तो भोग लगायाएंगे और वही पर जो है ये रखकर आ जाएंगे तो उसके बाद जो भी है मैं फिर यहां के भगवान जी का भी लगा दूँगी तो इस तरीके से देखिए जो मन में स खुजी हनमान जी बिल्कुल ठीक ठाक हो जाएं और जब मतलब पैर बिल्कुल ठीक हो जाएगा चल मतलब थोड़ा सा देखिए दिक्कत तो थी ना चलने में और पट्टियां वगारा भी हो थी बहुत बड़ी बला टली है तो बस यही है भगवान को हम तो क्या ही अरपन क कर सकते हैं सब उन्हीं का दिया है पर एक भाव अपनी श्रद्धा होती है कि उनको भी भूग तो लगती होगी और देखें मैं मानते हूं कोई माने ना माने मुझे तो बहुत ज़्यादा इन चीजों का फील होता है कि बस अपनी अपनी भाव है तो यहां पर देखिए बस होती उम्दा खुश्बू, बहुती बहुति बहुत्य है तो यहां पर बस देखिए यह निकाल दूगी और जो पहले भगवान जी की है मतलब हमें हनुआ जी के हैं तो मैं करके हैं हजबेट जी के हाथ भेजदूगी मतलब उनका पैर बहुत-जादा ठीक है तो डॉक्टर डोक्टर ने भी उन्हें बोलाए कि आप चलो जितना चलो कि कोई दिक्कत नहीं अब आपके पैर बिल्कुल ठीक है तो मैंने का आप आप ही जाएं और खुदी चढ़ा कराएं क्योंकि देखिए मैंने यही बोला था कि आप ठीक हो जाओगे जब अच्छी तरीक से चलने लगो कि तो आपके हाथ से ही मैं भीजवाओंगी यहाँ पर बस देखिए वो तो मैंने भेजी दिये हैं और यहाँ पर साथ की साथ है ना बढ़वाला बेटा भी मेरी बहुत ज़दा हल्प करता है और देखिए मैं कहती नहीं हूँ पर उसको लगता है कि मुम्मी आप सारा दिन लगी रहती हो काम में तो मैंने कहाँ यह कोई नहीं यह देखे वहाँ का तो मैंने भेज दिया था मैंने 21 गुलगुले बनाके तो गिंती करके भेजे थे तो यहाँ पर मैं जा रही हूँ अपने छोटूशे लड़ू पाल जी का लगाने के लिए बट इनके तो ना डेली ही रेवडी का भोग ल राका दिया है और अब मैं हजबन जी को दे दूँगी क्योंकि वो उन्हें बहुत ज़्यादा जल्दी हो रही है जाने के उनके तो ऐसी ही रहती है बहुत ही ज़्यादा आफ़त तो यहाँ पर बस सीखे इनने भी खिला दिया है और इनसे पूछ रही हूँ कि कैसे बना औ तो यहाँ पर बस देखिए मैंने ये जो पराठे मैंने सुबही निकाल के रख दिये थे मतलब गाई के है न तो यहाँ पर बस सबजी रख दिये और ये एक गुलगुला मैंने गाई का भी रख दिया है तो बस ये गाई के निकाल दूँगे अब जो आगे का काम है बस उन बेंजी को दे दूंगी तो वो तो जाएंगे खाके तो बहुती फिर से भागा दोड़ी उनकी शुरू हो गई है बिल्कुल भी नहीं मान रहे और रोज की रोज कहां सुनी होई रही है अभी थोड़ ऐसा तो देखें और रेस्ट बोला है मतल़ इतनी जादा और मैंने जो हनमान जी का वो चड़वा दिया तो मुझे एक बहुत ज़दा अंदर से ना एक मतल़ ऐसा होता है कि एक बहुत ज़दा तसलिस हो जाती कि अब आप समभाल ले ना सब अब कोई दिक्कत नहीं है है ना तो बस एक उस तरीके से मेरा भाव रहता है कि अब आप सब कुछ समभाल लोगे और समभालते विए देखे अगर अपने मन में भाव रखेंगे हैं भवान के प्रती तो ही वो रहेगा नहीं तो बस शिक्वा करे जाओ शिकायत करे जाओ तो उससे तो कुछ नहीं होता तो बस ही यह है कि मैंने का ठीक है अब उनको अच्छा लग रहा है तो जाएं जाएंगे भी कुछ काम भी है बहुत सारे काम है तो करने भी पड़ेंगे देखे आदमी है तो घर से बार जाएंगे जब ही तो काम चलेगा घर बेटे तो देखे रोटियां आती नहीं है हमें तो हमारा काम ही तो है रोटिया बनाने का बाकी कमाके लाने का तो उनको ही काम है ठीक है अपना काम भी देखेंगे बत यह एकि देखे अपने सरीर की भी थोड़ी से न वो रखनी चाहिए बस मैं यही बोले जारी हूँ कि भीट भाण में जादा मत जाना किसी का पैर पढ़ जाएगा तो जो क्लिप लग रही है वो उसके पिछने का मतलब दबने का डर है बाकी और तो कोई दिखकत नहीं है तो यहां देखे वो तैना बड़ी तसलिशी मिलती है कई दिनों का बोला था तो आज एक बड़ा मन से बोच सा मेरे उतरा तो यहां पर बस उनको खाना वगेरा दे दिया है और अब मैं जा रही हूँ मतलब बज रहे हैं अभी 11 अभी मेरे पूजा रहरी है अभी तो इन सब का ही निम्टा है अभी मेरे खाने पीने का तो कोई मतलब भी नहीं है मै जाओंगी अभी पूजा करूंगी जो अपना पाड है अमना हन्मान चालिसा का वो करूंगी जो भी मतलब मेरा पाड पूजा वो करके और दोप अभी काफी सारे काम है मुझे तो पहले पूजा करती हूँ, फिर उसके बाद आप से मिलती हूँ तो इन लोगों ने खरीक करे लिए था और टाइम अभी 11 सब ग्यारा हो रहे हैं और मैं सुबही न 7 बजे से लग गई थी क्योंकि देखे बैक टू बैट बहुत सारे काम जाते हैं बेटे को देना कपड़े तहर करना क्योंकि कल रात के कपड़े होते हैं तो अगले दिन ही तहर लगते हैं तो देखे जो था मेरा वो हो गया है तो यह बस नहीं पर देखे माई पूजा पा साथ करके आगी हूँ अब मैं करchemical गी हो आपर नाश्ता खाना खाना मेरा तो एक ही होने ौने वाला है मैं डबल डबल देकी हमारा है दो फैर में तो मैं करती नहीं हूँ एक ही बार कर लेती हूं क्योंकि करते करते वो ही 11 सवा 11 हो जाते है पूजा पार्ट करते हैं और काम निम्टाते तो बस यहां पर अभी भी काम निम्टाते हैं अभी भी थोड़े से काम है बाकी तो यहां पर देखिए कल का दूद था इसको बाल दिया था तो ये मैं लग करके रखूंगी और जो मलाई है वो थोड़ी थोड़ी से खटी करके रखनी हूँ तो होता है देखिए बचत ना बचत अपने हाथों में होती है तो मेरे तो लगी रहती है देखिए अभी सारा साफ करके इसी भी गुनी में मतलता इसका पानी लेके इसमें चाय भी बन जाएगी है मतलता हो जाता है काम तो यह काम भी होते हैं और यहां पर जो गुलगुले थे न वो भी थोड़े से मैंने अपने खाने जितने उतार लेते हैं और सचमानी मैंने नाश्ता करा ही नहीं था मैंने यह गुल-गुले खा लिये ते और इतने टेस्टी बन रहे थे ना, सच मेंवें बहूत मजा आ गया, बहुत ही करा रहे और जब जिस चीज में भगवान का नाम हो जाता है वो छीज तो अपने आप में ही स्वाध हो जाती है तो यहां तो वैसे ही माबा बजराम वाली का नाम आ गया था तो वो तो चीज होनी ही थी और यह थोड़े से मैंने उतार के रख दिये थे और मैंने का पर मन था कि मैं इधर उधर भेज दूँ मतलब अपनी जो बड़ी भाबी जी हैं उनके भेज दूँ तो पर कोई थाई नहीं बच्चा बच्चा कोई भी नहीं था है ना तो जिनके हाथ में भेज थी मेरे साथ तो क्या प्रॉब्लम है बहुत बड़ी प्रॉब्लम है ग्यारा बजे के आसपास जिस टाइम भी मतलब खाने का मेरा रूटीन होता है उसी टाइम पे वो ही रूटीन ऐसा बन रहा है अगर मैं दो ब्रेड के पीस भी खालूंगी तो फिर मैं बिल्कुल भी नहीं तो यहां देखिए सीजन का पहला साग अभी मैं बोली रहती के कोई आ जाए तो मैं ये भोग के गुलगुले भी दे दूँ और देखिए बस होता है ना कभी कोई भगवान सुनी लेते हैं तो यहां पर बस मैं ना ये सोची रही थी तो बच्चे आ गए साग लेके मेरी खानी कहां से सीजन का पहला साग आ गया है और अभी मैं यादी कर रहे थी साग को तो बस मैंने ना उनको बच्चो को बस वो जो गुलगुले थे वो डाल के दे दिया मैंने का अच्छ हो तुम आ गए तो इस बाने ये भोग भी ले जाओ तो बस साग शाम को खाएंगे और सच में ही बहुती साग बन रहा था तो बस शाम को हमने बनाई मी शी रोटी गुढ की डली और ये मेरी थाली तो जी बस अब मैं खाते हूं सीजन का पहला स्वाद बहुती टेस्टी बन रहा था तो देखे बहुत कम होता है जो मुझे साग बनाना पड़ता, मेरे तो इदर दर से आ जाता है तो जी बस मैं करती हूं साग इंजोई वीडियो कैसा लगा अच्छा लगा तो है तो है